दविन जी जय जय गन्नाप प्रधान मंत्री जी मेरे नमस्कार बताईए किस प्रकार के योजना का पुलाब हुआ क्या कहना चाहेंगे आप मुझे पांच किस्तों में दस हजार के प्येम किसान सहथा प्राप्त हुआ है मैंने इस धन को खाद बीज केट नाशक खरीद के लिए उप्योग किया है एकाद क्रीट यानि खेती और पसुपालन के लिए धन का उप्योग करने की योजना बना रहा हुआ अच्छा भारत सरकार एक किसान क्रेडिट काड देती है वह आपको मलूम है क्या यह आपको किसान क्रेडिट काड मिला है अच्छा दूसका क्या करता है मुझे 12 मार्च 2019 को क्रेडिट काड मिला है मैंने चार परसें के ब्याजदर से बेंग से 37,000 का रून लिया है पहले तो 20 परसें के ब्याजदर से साहुकार से कर्जा लेना पड़ता था अब चार परसें के हिसा ब्याजदर से मेरे को रून मिल रहा है और मैं इस धन को ब्याज धन को बीच, खाट, केक ना सक के लिए केशिसी का उप्योग किया है केशिसी और प्येम की साम की योजना के लाप से मेरे जीवन स्थर में सुधार हुआ है इसलिए आपको प्रधान मंत्री जी मेरे नमस्कार नभीन जी, आपके पास कितनी जमीन है? और आपको ये जो किसान क्रेडिकार केसी सी की सुविदा जो आपको मिली है तो अब आप ये खर्च कहां से करते हैं? पहले क्या करते थे? पहले कैसा करते थे? मेरे पास एक एक अड़ चालेज जिसमिल जमीन है अच्छा इतना छोटी जमीन है छोटी जमीन है उसमें धान का फसल उगा रहा हूं मुझे अन्या फसल करने के भी सौख है तो कुछ शुरू किया है अभी तो कुछ किया नहीं हूं प्रेक्ष सौख तो है करना चाहिए अच्छा विचार आपको आया है क्योंकि हमने इस प्रकार से हिम्मत के साथ नई चीज़े करना चाहिए देखें नविजी अटल जी की सरकार ने किसानों को बैंकों से सस्ते रिंड की योजना शुरू की थी और आज उनका जन्मदीन है अब इसको आप जैसे उडी सामें दूर सुदूर बैठे किसानों तक ये मिशन मोड पर काम करने के कान पहुंचा है और जैसा आपने कहां ब्याज में रहात हो गई हैं आपको किसी बहुत बड़े ब्याज में से पैसा नहीं लेना पड़ रहा है अब आप नहीं नहीं फसल जाना चाहते है यही सारी बाते हैं जो छोटे छोटे किसानों को मदद हो इसलिए सरकार काम कर रहे हैं और चोटे Lab किसाननों को समझाईए कि ये केसी सी कार नहीं मिला है तो प्राप्त कर ले केसी सी कार का उप्योग करते बैंकों से पैसे ले ज्यादा ब्याद से पैसे न ले अपने बच्चों के लिए ज्यादा खर्चा करे अपने खेती के लिए ज्यादा खर्चा करे ये जरूर सब को बताईए करेंगे नमींजी पक्का करेंगे चलिए जय जगरनगत आपको